Hard drive एक मैकेनिकल डिवाइस है, जो कंप्यूटर या लैपटॉप में डाटा स्टोरेज के काम आती है। अब आपके दिमाग में ये बात आई होगी कि हार्ड ड्राइव में डाटा सेव कैसे रहता है। तो ये जानने के लिए हमें पहले हार्ड ड्राइव को समझना होगा। दोस्तों, हार्ड ड्राइव के अंदर एक सर्कुलर डिस्क लगी होती है, जिसको प्लेटर कहते हैं। वो प्लेटर नॉन मैग्नेटिक मटेरियल जैसे अल्मोनियम या ग्लास से बना होता है और उसके ऊपर सिरामिक निकल जैसे मैग्नेटिक मटेरियल की कोटिंग की जाती है, जिससे वो मैग्नेटिक बन जाता है। प्लेटर को अलग अलग सिलेंड्रिकल ट्रैक्स में डिवाइड किया होता है और ट्रैक में छोटे छोटे एरिया या सेक्टर होते हैं और इन्हीं सेक्टर में डाटा को मैग्नेटिक फॉर्म में सेव किया जाता है। इस डाटा को असेस या रीड राइट करने का काम रीड राइट हेडर करता है, जो बहुत तेज़ी से घूमते हुए प्लेटर को स्कैन करता है। ये स्कैनिंग वॉइस कॉइल मोटर की मदद से की जाती है, जो डिस्क पर रीड राइट हेड के पीछे लगी होती है। दोस्तों, हेडर प्लेटर पर बिल्कुल भी टच नहीं होता है। इन दोनों के बीच का अंतर 10 से 20 नैनोमीटर होता है। अगर हमारे पास कोई कैरेक्टर है, जैसे डी को हमने हार्ड ड्राइव में स्टोर करवाना है, कंप्यूटर पहले कैरेक्टर को बाइनरी में कन्वर्ट करता है zero one zero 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 one की फॉर्म में। हर कैरेक्टर का बाइनरी कोड अलग अलग होकर एट बिट का बन जाता है। ये एक बिट एक बाइट बनाते हैं। एक बाइट यानी एक करेक्टर। हार्ड डिस्क में इलेक्ट्रिकल वोल्टेज अप्लाई की जाती है, जो हार्ड डिस्क की मैग्नेटिक फ़ील्ड को बढ़ा देती है। ये रीड राइट हेडर इन एट बिट को मैग्नेटिक फॉर्म में प्लेटर के सेक्टर में स्टोर कर देता है और ये बाइनरी अंक एक के लिए डिस्क के सेक्टर में मैग्नेटाइज को बढ़ा देती है और ज़ीरो के लिए सेम रहने देती है। इसी तरह से करेक्टर और फ़ाइल हार्ड डिस्क में मैग्नेटिक फॉर्म में सेव हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।